नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? lockdown के बाद इंडिया में जितने animals को मारा जा रहा था उससे दुगने animals को मारा जा रहा है। Poaching has doubled during lockdown in India. News में क्यों है? न्यूज में इसलिए है क्योंकि भाई अर्थ डे 2021 अभी आया है, 22 अप्रैल को था। अभी अर्थ डे पे रिस्टोरिंग अवर अर्थ की बात कर रहे हैं। अभी जब रिस्टोरिंग अवर अर्थ की बात करो तो अर्थ पे जितने भी फैसेट्स हैं आप सबको रिस्टोर करोगे, चाहे वो लिंग लिविंग हो चाहे वो नॉन लिविंग हो। तो नॉन लिविंग में आ जाते हैं आपका हवा, पानी, फॉरेस्ट वगैरह। हालांकि फॉरेस्ट लिविंग में ही आते हैं, बट चलिए मान लीजिए बाकी जो फिजिकल फैक्टर्स हो गए, केमिकल फैक्टर्स हो गए जो कि जिंदा नहीं है, जो जिंदा हैं उसमें आ जाते हैं animals, फ्लोरा, फौना, तुम्हारे हमारे प्लांट स्पेशीज भी, हमारे एनिमल स्पेशीज भी। और बहुत सारी एनिमल और प्लांट स्पेशीज इंडिया में कहीं ना कहीं इंडेंजर्ड है। और रिसेंटली ट्रैफिक नाम के एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट आई थी कि lockdown के बाद इंडिया में पोचिंग डबल हो गई है, दुगने जानवरों को इंडिया में मारा जा रहा है। तो इस रिस्पेक्ट में हम पोचिंग के बारे में यहाँ पे कुछ जानेंगे कि पोचिंग क्या होती है, animals को पोच क्यों किया जाता है, स्टैटिस्टिक्स क्या है वाइल्ड लाइफ पोचिंग के इंडिया में, ये पोचिंग ह्यूमंस को कैसे अफेक्ट करती है, क्या पोचिंग अभी भी इंडिया में एग्जिस्ट करती है, ऑब्वियस सी बात एग्जिस्ट करती है, इंडिया में कौन-कौन से लॉज हैं पोचिंग को टैकल करने के लिए। तो इन सब चीजों का एक प्रकार का रिवीजन हो जाएगा आपका। तो आपको पता है दोस्तों कि अक्सर कर हम लोग एनवायरमेंटल फिगर्स की बात करते हैं अपने डेली एडिटोरियल में, Daily Current Affairs में। तो वहां पे मैं अक्सर कर आपको बताता हूं कि भाई टाइगर्स और राइनोसेरोस के नंबर्स इंडिया में बढ़ गए। जी हाँ, पिछले कुछ सालों का अगर डाटा उठा के देखा जाए तो टाइगर्स और राइनोसेरोस के नंबर बढ़ रहे हैं इंडिया में। तो गवर्नमेंट इन सब बेसिस पे बोलती है कि अरे वाह भाई, इंडिया की वाइल्ड लाइफ तो बढ़ रही है, इंडिया की वाइल्ड लाइफ रिस्टोर हो रही है। लेकिन वाइल्ड लाइफ बहुत बड़ी है, केवल टाइगर और राइनोसेरोस जितना लिमिटेड नहीं है हमारी वाइल्ड लाइफ, बहुत सी स्पेशीज है। और इस वाइल्ड लाइफ में केवल animals नहीं आते, प्लांट्स भी आते हैं। और यहाँ पे आप देखेंगे साकेत बदोला जी, जो कि हैं head of World Wide Fund for Nature, wild life trade monitoring network TRAFFIC के हेड हैं ये। तो ये जो ट्रैफिक नाम का ऑर्गेनाइजेशन है, इसके हेड साकेत बदोला साहब का क्या बोलना है कि अगर किसी एक पर्टिकुलर स्पेशी की पॉपुलेशन बढ़ रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि उसका वेलबींग बढ़ रहा है, उनके रहने का जो तरीका है, उनकी जो ओवरऑल कंडीशन है रहने की, वो अच्छी हो रही है। कभी-कभी ऐसा भी देखा गया है कि स्पेशीज के नंबर बहुत कम बढ़े हैं, लेकिन उस स्पेशीज के ऊपर जो इकोलॉजिकल प्रेशर है, जो ह्यूमन प्रेशर है, वो भी बढ़ा है। रिसेंटली आप देखोगे कि हमारी जो एजेंसीज हैं, जैसे कि फॉरेस्ट एजेंसीज हैं, जो इंटरनेशनल एजेंसीज इंडिया में आके काम करती हैं, उन्होंने बहुत सारे सीजर्स किए हैं। सीजर्स मतलब कि भाई पोचिंग हो रही थी, पोचिंग के केस को पकड़ा, ठीक है, किसी जानवर की मार के उसकी खाल को लेके जा रहा था, जाया जा रहा था, एलिफेंट को मार के उसके जो दांत होते हैं आइवोरी की, उसको लेके जाया जा रहा था, पुलिस ने पकड़ लिया। तो इस प्रकार के जो इनकाउंटर्स पकड़े जाते हैं उसके से, उसके स्टैटिस्टिक्स से और पता चल रहा है कि इंडिया में हालात पोचिंग को लेके बहुत खराब है। दुनिया में भी है बट इंडिया में भी। और हम यहाँ पे इंडिया के रिस्पेक्ट में ज्यादातर बात करेंगे, रीजन बीइंग इंडिया के स्टैटिस्टिक्स इकट्ठा करिए, एग्जाम्स में काम आएंगे।
अब ये पोचिंग ऐसा बोला जाता है तीन मेन वजहों से होती है, एक फूड, एक फन, एक फैशन। इसको और डिटेल में बात करते हैं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया कर दीजिए। इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया बिल्कुल कर लीजिए दोस्तों। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। मेरे चैनल Harshit Dwivedi Education के Playlist सेक्शन में जाइए, वहां पे आपको लक्ष्मीकांत पॉलिटी कंप्लीटेड मिलेगी, स्पेक्ट्रम मॉडर्न हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कंप्लीटेड मिलेगा, रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स बन रही है, सतीश चंद्रा की मिडिवल हिस्ट्री बन रही है। एनसीईआरटी सिक्स से ट्वेल्थ की वीडियोस मैंने बनाई है, कुछ बन चुकी हैं, कुछ बाकी हैं, आप देख सकते हैं। और ज्योग्राफी और इन्वायरमेंट की अलग-अलग Playlist भी अवेलेबल है, तो आप देख सकते हैं। अच्छी लगी तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, अलग-अलग प्रकार से आपसे जुड़ने की कोशिश करूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ के लिए और मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन के लिए। तो आ जाते हैं इंट्रोडक्शन पे। आपको पता है फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ ज़रूरी है, ह्यूमंस के लिए भी ज़रूरी है, जानवरों के लिए भी ज़रूरी है। ये हमें खाना भी प्रोवाइड करता है, जानवरों को खाना यहाँ से प्रोवाइड करता है, इंसानों को भी काफ़ी हद तक खाना मिलता है। और एयर जो ज़्यादातर ह्यूमन बींग्स को मिलती है वो फॉरेस्ट से मिलती है। ये छोटे मोटे जो हम लोग आपस में आसपास पौधे लगाते हैं ना, ये थोड़ा बहुत अच्छा इफेक्ट ला सकते हैं, बट ओवरऑल ये जो ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करने की प्रक्रिया है ना, ये हमारे फॉरेस्ट करते हैं और उन फॉरेस्ट को हम लोग ज़बरदस्त तरीके से काट रहे हैं। तो भले ही इंसान सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट स्पेशीज है इस अर्थ पे, लेकिन कहीं ना कहीं वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय करते वक्त इनकी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। मनी और डेवलपमेंट की इस हद तक होड़ लगी हुई है एक इंसान के दिमाग में कि सस्टेनेबल कंजम्पशन हम भूल गए हैं। और इसी का एक पार्ट है पोचिंग और इलीगल ट्रेडिंग। इस हद तक पोचिंग और इलीगल ट्रेडिंग हुई है कि वाइल्ड लाइफ के ऊपर जबरदस्त खतरा आ गया है। दुनिया भर की कंट्रीज ने नियम कानून बना रखे हैं, कन्वेंशंस बना रखे हैं वाइल्ड लाइफ को बचाने के लिए, but preservation of wild life आज की डेट में बहुत बड़ा चैलेंज बन के हमारे सामने आया है। इंडिया की बात करें तो इंडिया में ज़बरदस्त वाइल्ड लाइफ है, ज़बरदस्त नेचुरल ब्यूटी है, ज़बरदस्त प्रकार की इंडिजीनियस स्पेशीज है हमारे पास, लेकिन बहुत ज़बरदस्त तरीके से हम उसको डिस्ट्रॉय भी कर रहे हैं। पोचिंग क्या होता है? तो पोचिंग होता है प्राइवेट इलाकों से या उन इलाकों से जहाँ पे जाना मना है, जानवरों को मार के उनकी खालों का गलत प्रकार से प्रयोग करना या फिर जानवरों को पकड़ ले जाके सर्कस में काम करवाना। तो जिस प्रकार से भी आप जानवरों का एक्सप्लॉयटेशन करते हो, मार के उनकी खाल इस्तेमाल करते हो, इलीगल तरीके से मार के मेडिसिन में यूज़ करते हो, या फिर आप उनको पालतू बना रहे हो, एक्सप्लॉइट कर रहे हो, उनके मीट को खा रहे हो, या फिर आप उनसे सर्कस में काम करा रहे हो, ये सब पोचिंग की कैटेगरी में आता है। पोचिंग को बहुत सारे सेल्फिश नीड्स की वजह से किया जाता है, ठीक है ना। ग्लोबल ट्रेड का एक ऑर्गेनाइज्ड, आप सॉरी वाइल्ड लाइफ ट्रेड का एक ऑर्गेनाइज्ड इंटरनेशनल ट्रेड चलता है और ऑब्वियस ही बात है वो ट्रेड बहुत हद तक इलीगल है। आप कस्टम अथॉरिटीज किसी से अगर आप बात करो तो आप देखोगे कि जो कस्टम अथॉरिटीज होती है ना, जब उनकी ट्रेनिंग होती है, फॉर एग्जांपल कल की डेट में आप यूपीएससी में आईआरएस क्वालिफाई करते हो और आईआरएस में आप इनडायरेक्ट टैक्सेस में जाते हो, तो वहां पे अगर आपकी कस्टम्स में पोस्टिंग होती है तो जो शुरुआती सेशन होगा ना आपका, उस सेशन के समय पे आपको पढ़ाया जाएगा, कस्टम लॉज के बारे में आपको बताया जाएगा और उस कस्टम लॉज में एनिमल पोचिंग को कैसे आप रोक सकते हो उसके बारे में भी आपको बताया जाएगा, क्योंकि you will be the officers there responsible for stopping the site of illegal activities. तो डायरेक्ट प्रॉफिट के लिए ये जो पोचर्स हैं ये एनिमल्स को मारते हैं। अच्छा, एनिमल्स को कुछ और वजह से मारा जाता है। कभी-कभी एनिमल्स को इसलिए मार दिया जाता है क्योंकि वो क्रॉप्स को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, लाइव स्टॉक को अटैक करते हैं। तो कुछ दिन पहले ही एक न्यूज़ आई थी, लगभग कई महीनों पहले, कि केरला में एक हथनी को आप कह सकते हो कि पॉइजनस कुछ खिला दिया था कि उस हथनी की मौत हो गई थी, क्योंकि ये हाथी हथनी जा जाके खेतों में जो क्रॉप्स लगी होती है उसको तबाह करते हैं, तो जहरीली चीजें वहां रख देते हैं ताकि ये हाथी और बाकी जानवर आके उसको खाएं और मर जाएं, ताकि खेत ना बर्बाद कर पाएं। तो इसके लिए भी इसको भी आप पोचिंग की कैटेगरी में डाल सकते हो। ये जो एनिमल प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि राइनोसेरोस का हॉर्न, एलिफेंट के आइवरी जो दांत होते हैं, टाइगर प्रोडक्ट्स, ये भाई इंटरनेशनल मार्केट्स में बहुत बिकते हैं एशिया में। वियतनाम में तो रिसेंटली एक हवा उड़ी थी कि भाई जो राइनो का हॉर्न है वो कैंसर को क्योर कर सकता है। भाई इतनी खतरनाक पोचिंग हुई साउथ अफ्रीका में कि दाम गोल्ड के बराबर पहुंच गए, उससे बहुत ज्यादा ऊपर भी चले गए। तो आप समझ रहे हो ना कि मिथ्स, ऑर्गेनाइज तरीके से मारना, मीट खाना, ट्रेड करना, इन सब चीजों के लिए एनिमल्स को पोच किया जा रहा है। फूड, फन, फैशन, कुछ लोगों को मजे की चीजें पहननी है, महंगी चीजें पहननी है, तो भाई चीरू का बना हुआ शॉल ओढ़ना है या फिर हिरन के खाल की बना हुआ पर्स चाहिए, तो भाई फैशन मान लीजिए। फन तो मजे में कोई रजवाड़े राजे टाइप के निकले बंदूक लेके कि तुम कितने मारोगे, तुम कितने मारोगे, तो इसलिए मार दिया। फूड मतलब खाने पीने के लिए। प्लस कुछ लोगों के लिए वाइल्ड लाइफ एक एडिशनल सोर्स ऑफ इनकम होता है। कुछ लोग एनिमल मीट के लिए भी वाइल्ड लाइफ को मारते हैं। अब इस कुछ एग्जाम्पल्स देता हूँ। शाहतूश शॉल सुनी होंगी आपने, एक तिब्बतन एंटीलोप होता है चीरू, जिसकी फोटो मैं अगर आपको दिखाऊंगा आगे, इस तिब्बतन एंटीलोप के फर से शाहतूश शॉल बनती है। अभी फर निकालने के लिए उसको मारने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक्चुअली में ये वाला जो तिब्बतन एंटीलोप है ना, अगर इसकी खाल से आपको फर बनाना है तो उसको मारना ही पड़ेगा। नॉर्मल कर केसेस में आप शीप के ऊपर से रेजर चला के उसके वूल को निकाल सकते हो, बट तिब्बतन एंटीलोप का अगर आपको वूल निकालना है तो उसको मारना पड़ेगा। तो शाहतूश शॉल बनानी है तो तिब्बतन एंटीलोप को मारना ही पड़ेगा। फिर आप देखोगे बहुत सारे फर कोट और कैप्स टाइगर और पैंडा की स्किन से बनते हैं, बैग्स पेंगोलिन के स्केल्स और लिजर्ड्स के स्केल से बनते हैं। फिर आइवोरी और एलिफेंट टेल हेयर, तो बहुत महंगे प्रोडक्ट्स में इनका प्रयोग होता है। तो एलिफेंट प्रोडक्ट्स हैं तो वेल्थ और पावर का सिंबल है, तो बड़ी-बड़ी जो हाई क्लास की लेडी हैं वो अपना पर्स ले जा रही होंगी, देखो ये एलिफेंट का बाल है, देखो ये एलिफेंट के दांतों से बनी हुई चीज़ है। तो इस प्रकार के चलते बड़े हैवी मार्केट्स में महंगे महंगे दामों पे ये चीज़ें मिलती हैं। तो वेल्थ की वजह से, पावर की वजह से भाई ये चीज़ें बेची जाती हैं। जो बड़े अमीर टाइप के लोग होते हैं ना, जिनको बड़े रईसी शौक होते हैं, वो इस सब प्रकार की चीज़ों को बहुत महंगे में खरीदते हैं। जब कोई चीज़ की महंगे में डिमांड होगी तो ये इलीगल तरीके से मारा जा रहा है, जिसको आप बोलते हो poaching. Rhino poaching one of the major issues है, मेजर एनवायरमेंटल इश्यूज है इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट आसाम का।
और राइनोसेरोस के हार्म हॉर्न्स की इंडिया में कम डिमांड है, पास के वियतनाम चाइना में बहुत ज़्यादा डिमांड है। फिर इंडिया का जो स्टार टार्टॉइस है ये one of the most demanded species है इंटरनेशनल पेट मार्केट में। हर साल 6 लाख मैट्रिक टन ऑफ शार्क्स और रेस को मारा जाता है उनके फिन्स के लिए टॉप 20 कंट्रीज में, और इन टॉप 20 कंट्रीज में स्पेन, इंडोनेशिया के बाद इंडिया तीसरे नंबर पे आता है। अगर लास्ट मंथ बात करो तो 40 शार्क्स और रेस को थ्रीटेंड स्पीशीज के लिस्ट में जोड़ा गया था आईयूसीएन के द्वारा, लेकिन उसके बाद भी शार्क्स और रेस को तेजी से मारा जा रहा है। आज की डेट में सी शेल्स का सेल और कलेक्शन ये भी बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ गया है और ये सी शेल मार्केट भी यहाँ पे थ्राइव कर रहा है। इस सी शेल्स को प्रयोग किया जाता है लैम्प शेड बनाने में, बटन, कॉम्स, दूसरे डेकोरेटिव आइटम्स बनाने में, और ये सी शेल भी कहीं ना कहीं हमारे एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी को नुकसान पहुंचाते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये है sea shells for decoration and jewellery, कुछ इस प्रकार का शंख भी होता है। ये है shark fin, shark fin soup बनाने में काम होता है। ये है star tortoise, pet market trade में है ये। और ये है तिब्बतन एंटीलोप। ये जो टोरोइज है पेट मार्केट ट्रेड में इसको रखा जाता है, क्योंकि जो हमारी सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी, उसमें बहुत सारे लोग मारते हैं कि अगर आपके घर में टॉर्टोइज हो तो बहुत पैसा आएगा, तो इसकी इलीगल ट्रेडिंग बहुत होती है। तिब्बतन एंटीलोप की बात करिए तो ये तिब्बतन एंटीलोप जैसा कि मैंने बताया ये चीरू है, तो शाहतूत शॉल के लिए इसको बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। स्टैटिस्टिक्स की अगर आप बात करो तो हालात बहुत खराब हैं। 2008 से लेकर 2014 के बीच में इंडिया में 3350 पेंगोलिन मारी गई हैं। दुनिया भर में 150 मिलियन सी हॉर्सेस मारे गए ट्रेडिशनल मेडिसिन ट्रेड के लिए, और एक और मिलियन को पकड़ा गया एक्वेरियम ट्रेड के लिए, और इनमें से ज्यादातर इंडिया से पकड़े गए हैं। इंडिया से हर साल सत्तर हजार टन ऑफ शार्क पकड़ी जाती हैं फिन ट्रेड के लिए। 1.5 million fresh water species, fresh water fish जो कि 30 थ्रीटेंड स्पीशीज को बिलोंग करती है, ये इंडिया से एक्सपोर्ट हुई 2005 से लेकर 12 के टाइम पीरियड में। मतलब 1.15 लाख मिलियन फ्रेश वाटर फिश अलग अलग 30 स्पीशीज की इंडिया से एक्सपोर्ट हुई 2005 से लेकर 2012 के टाइम पीरियड में। और 7 लाख बर्ड्स को ट्रैप किया जाता है ऑन एन एवरेज हर साल इंडिया में। और ऑब्वियस सी बात है, उन बर्ड्स को पैरट की तरह बना के केज में कम रखा जाएगा, या तो खाने पीने के लिए या एक्सपोर्ट करने के लिए उनका इस्तेमाल होता है। फिर अगर आगे बात करिए तो आसाम में 2013 में 44 राइनोस को पोच किया गया, जो टाइगर है, जो कि नेशनल एनिमल ऑफ इंडिया है। कहीं ना कहीं इसकी कंजर्वेशन के लिए तो भाई नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी पूरा दी गई, पूरी बना दी गई, प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया गया 1973 में, बट आज भी इसकी पो-, पोचिंग चलती है, बहुत ऑर्गेनाइज तरीके से चलती है। फिर आप देखोगे कि 141 केसेस ऑफ पोचिंग और सीजर्स देखने को मिले हैं 2012 से लेकर 2018 के बीच में एनटीसीए के हिसाब से। नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी बोलती है कि 2012 से लेकर 2018 के बीच में 141 केसेस ऑफ टाइगर पोचिंग और उसमें से 84 सीजर्स देखने को मिले हैं, ये बोला है एनटीसीए ने। ऑब्वियसली बात है, जो ऑफिशियल फिगर होता है वो रियल फिगर से बहुत कम होता है, तो रियल पोचिंग के फिगर्स टाइगर्स के कुछ ज्यादा ही होंगे।
और ये जानने के बावजूद भी कि भाई वाइल्ड एनिमल्स का ट्रेड, एनिमल पार्ट्स का ट्रेड इंडिया में बैन है, ivory, horn, teeth, skin, bone भर भर के बेचे जाते हैं इंडिया में। Tiger, elephant, rhinoceros, leopard, Indian pangolin, monitor lizard, Indian star tortoise, इन सब की ट्रेडिंग जबरदस्त तरीके से होती है। और उसी के रिस्पेक्ट में एक जो रिसेंट रिपोर्ट आई है ट्रैफिक की है, leading wild life trade monitoring network, इसने बोला है कि भाई lockdown के दौरान पोचिंग दुगनी हो गई इंडिया में, दुगने लोगों को मारा जा रहा है। तो इस रिस्पेक्ट में हमको ये समझना पड़ेगा कि ये पोचिंग कैसे अफेक्ट करती है ह्यूमंस को कि भाई lockdown के समय पे इतनी पोचिंग बढ़ गई है। पोचिंग दो प्रकार से अफेक्ट करती है ह्यूमंस को। एक तो उस पोचिंग के चलते ह्यूमंस के अंदर फूड बॉर्न इलनेस फैल सकती है। दूसरा, ये पोचिंग ह्यूमंस में कहीं ना कहीं लैक ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज लेके आती है। पोचिंग करने में जो बिल्कुल गांव का ट्राइबल आदमी है वो तब मदद करेगा जब वो बहुत ज्यादा गरीब हो। lockdown के समय पे कुछ ऐसा ही हुआ। lockdown के समय पे रूरल इलाकों में, खासकर फॉरेस्ट रूरल इलाकों में रहने वाले लोगों के पास पैसे की सारी सप्लाई बंद हो गई, तो उनको किसी भी हाल में पैसा चाहिए और किसी भी हाल में पैसा चाहिए तो गलत काम करेंगे, और गलत काम करेंगे तो जो इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड करते हैं उनकी वो लोग पोचिंग में मदद करने लगे। अब हम देखते हैं कि पोचिंग गलत प्रकार से कैसे अफेक्ट करती है ह्यूमंस को। Food borne illnesses, food borne illnesses के नाना प्रकार के एग्जाम्पल हैं। कॉन्गो में, अफ्रीका में तो भाई लोग भगवानी मालिक के क्या क्या खाते हैं। चाइना को अगर कोई टक्कर दे सकता है उल्टा सीधा खाने में तो अफ्रीका के लोग दे सकते हैं। तो भैया कॉन्गो में मंकी मीट दबा के खाया जाता है। अभी इतना मंकी मीट खाया कि एबोला फैल गया कॉन्गो में। उसके बाद युगांडा में एंथ्रेक्स फैल गया, क्योंकि जो मीट युगांडा में बेचा जा रहा था उसको सरकार ने इंस्पेक्ट नहीं किया, मीट में कुछ इन्फेक्शंस थे, लोगों ने भर भर के खाया, एंथ्रेक्स होना शुरू हो गया। ये पोचर्स मीट इकट्ठा करते हैं और लोगों को बेच देते हैं। इस बात पे कोई भी ध्यान नहीं देता कि वो जो मीट है वो हेल्दी है या नहीं है। यूरोपियन यूनियन थोड़ी ना कि वहां पे जो भी मीट बिक रहा है मार्केट में उसका गवर्नमेंट इंस्पेक्शन कर रहा है। अफ्रीका में तो जो मिल गया वो खा लो, वो वाला हिसाब है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से जो पोचिंग्स है वो ह्यूमंस को अफेक्ट करता है when it comes to food poisoning. When it comes to natural resources तो बहुत सिंपल है भाई, एक बार जो नेचुरल रिसोर्स हमेशा के लिए खत्म हो गया वो खत्म हो गया। एक क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पेशी अगर एक्सटिंक्ट हो गई तो वो एक्सटिंक्ट हो गई, वो हमेशा के लिए फूड वेब से बाहर निकल जाती है। इसलिए हमारे जो इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो भी इस पोचिंग के चलते रिस्क पे जाते हैं। और इन आप कह सकते हो क्रूशियल स्पेशीज के एक्सटिंक्शन के चलते लॉन्ग टर्म जो डिसएडवांटेजेस हैं वो बहुत ज्यादा होते हैं। अगर कोई स्पेशी एक्सटिंक्ट हो जाती है ना तो इन वन केस एक पर्टिकुलर पर्सन बोल सकता है कि हो गई तो हो गई, क्या फर्क पड़ता है। तो जैसा कि हमने देखा कि भाई lockdown के दौरान लोग गरीब पड़ गए। अब इन लोगों को भी पता है कि अगर पोचर्स की मदद करेंगे तो ये पोचर्स तो अमीर हैं, ये तो बच के भाग जाएंगे, लेकिन जो गरीब ट्राइबल लोग हैं वो जेल में पहुंच सकते हैं। लेकिन इन गरीब ट्राइबल लोगों के सामने इतनी एक्यूट पॉवर्टी है कि इनको दो वक्त की रोटी नहीं नसीब होती, तो ये क्या करते हैं, पोचिंग में अपने आप को इन्वॉल्व कर लेते हैं। और पोचर्स के लिए बहुत ल्यूक्रेटिव धंधा है, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम Organisation for Economic Cooperation and Development और इंटरनेशनल पुलिस, इनकी तीनों की आप कह सकते हो एक कंबाइंड रिपोर्ट ये बोलती है कि भाई पोचिंग से जो सालाना अर्निंग है ना दुनिया भर में, वो 70 से लेके 213 बिलियन डॉलर्स है। तो कहीं ना कहीं भाई इस पर्टिकुलर क्राइसिस से लड़ने के लिए multi dimensional issues of poverty को भी सॉल्व करना है, गवर्नेंस के लूप होल को खत्म करना है और इन्वायरमेंटल लॉज का प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन करना है। और ये तीनों आपस में एक बहुत मुश्किल काम है। अब इंडिया में लॉज की बात की जाए कि भाई इंडिया में पोचिंग को रोकने के लिए कौन-कौन से लॉज हैं, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, जिसमें वाइल्ड एनिमल्स, बर्ड्स और आप कह सकते हो प्लांट्स के लिए कुछ प्रोविजंस किए गए। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 को भी यहाँ पे कोट किया जा सकता है, हालांकि वो उतना स्पेसिफिक नहीं है। इस वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल 1, शेड्यूल 2, शेड्यूल 3 और schedule 4 list of endangered species provide करता है और इंडेंजर्ड स्पेशीज को इनके लिस्ट के हिसाब से प्रोटेक्शन दी जाती है इंडिया में। फिर इंडियन पीनल कोड में भी सेक्शन 428 और सेक्शन 429 में इन्वायरमेंटल क्राइम को डिटेल किया गया है। तो इंडियन पीनल कोड का भी वायलेशन होगा अगर आप किसी स्पेशी का गलत प्रकार से ट्रेड करते हो इंडिया के अंदर। साइट्स ने यानी कि convention on international trade in endangered species and flora and fauna ने रिस्ट्रेन किया है लोगों से, लोगों को वाइल्ड लाइफ ट्रेडिंग में। फिर article 51 A clause G of the Indian constitution, ये फंडामेंटल ड्यूटीज में आता है और हर देश के नागरिक की फंडामेंटल ड्यूटी है to protect and improve natural environment including forest, lakes, rivers and wild life and have compassion for living creatures. तो पोचिंग हमने देखा कि having devastating consequences for wild life, तो और कहीं ना कहीं इंडिया में पोचिंग को कर्ब करना है तो क्या-क्या करना पड़ेगा? ट्राइबल पॉपुलेशन को एजुकेट करो, फॉरेस्ट कम्युनिटीज को एजुकेट करो ताकि वो वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट को बचाएं, ना कि पोचर्स की मदद करें। अभी ये पोचर्स की मदद ना करें तो कमाए कहां से? तो भैया इनको अल्टरनेट एम्प्लॉयमेंट दिलवाओ। अभी रूरल इलाके में अल्टरनेट एम्प्लॉयमेंट इंडिया में दिलवाना अपने आप से बड़-, अपने आप में इतना बड़ा टारगेट है, आज तक पूरा नहीं हो पाया है। 70 साल से ज्यादा हो चुके हैं हमारी इंडिपेंडेंस को। तो ये सेकंड वाला ऑप्शन हमें करना है, बट ये हो पाना काफी मुश्किल लग रहा है। फिर एडमिनिस्ट्रेशन और वाइल्ड लाइफ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के बीच में प्रॉपर कोऑर्डिनेशन होना चाहिए। फॉरेस्ट पेट्रोलिंग बढ़ानी पड़ेगी, फॉरेस्ट रेंजर्स के पास बहुत सारे अलर्ट मेजर्स देने पड़ेंगे और गवर्नमेंट को फंड्स प्रोवाइड करने पड़ेंगे कंजर्वेशन के लिए और स्ट्रिक्टर इन्फोर्समेंट ऑफ लॉज के लिए। अब this is easier said than done, बोलना बहुत आसान है, सबको पता है ये सॉल्यूशंस है, बट करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि जिस धंधे में पैसा इन्वॉल्व होता है बहुत सारा, वहां पे उस चीज को रोक पाना काफी मुश्किल हो जाता है। तो ये था पूरा का पूरा एनालिसिस पोचिंग को लेके। I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल इन्फॉर्मेशन जानने को मिली हो। Thank you for watching, have a great.